करेंगे एक intelligence health bracelet की जो है M3 device my life इसके बहुत सारे features हैं और यह कैसे काम करता हैं मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा तो चलिए बिन आपका time waste करते हुए मैं इस वीडियो को start करता हूँ इसमें क्या-क्या features मिलता है मैं आपको एक-एक करके बताता हूँ इसमें आप अपना heart rate monitor कर सकते हैं blood pressure monitor कर सकते हैं परड़े आप कितना चले हो वो भी आप monitor कर सकते हैं incoming call, wechat, यह qq बता नहीं मुझे क्या लिखा है twitter, facebook, alarm clock, photo control और sedimentary reminder और mileage भी दिखाता है इसमें तो friends यह मुझे 500 रुपीज के under मिला है इसमें three color options मिलते हैं blue, black और brown मैंने इसमें से black लिया है अब मैं इसे open करके दिखाता हूँ friends यह देखे यूजर मैनुल यह रहा हमारा fitness band है और यह उसका charger आप इसे use करने से पहले यह user manual बहुत अच्छे से पढ़ लिजें इस साइड चाइना में दिया है और इस साइड इंग्लेश में दिया है अब हम अपने band की tempered glass हटा देते हैं और इसे on करते हैं हमें long press करना पड़ेगा और यहां पे योगो लिखा रहे देखे प्रेंड्स परड़े हम कितना चले हैं वो भी इसमें monitoring होता है हम एक बार long press करेंगे मैं अभी तक 58 steps चल चुका हूँ इसलिए यहां पे 58 शो करा रहा है यहां पे भी heart rate monitor होता है उस देर में यह heart rate भी दिखा देगा फ्रेंड्स तो मेरी heart rate भा गई है यहां पे 95 लिखा रहे हैं मतलब यह normal है यहां पे long press करके मैं back हो जाँगा और यहां पे मेरा blood pressure चेक करते हैं फिर से मैं एक बार long press करूँगा सो फ्रेंड्स मेरा blood pressure आ गया है 115 by 70 मतलब यह normal है अब मैं long press करके फिर से बैक हो जाता हूँ motion में आपको steps दिखता है आप कितना skip किये हो वो दिखता है और setups अब हम return हो जाते हैं और more about में आपको इसका version दिखेगा mac a4c1 cof90913 बैक हो जाते हैं अब हम इसका theme चेंज करेंगे तो friends ये एक team है ये एक team है और ये एक team है हम इसे Bluetooth से connect करके अपने mobile phone से pair करके incoming call messages वगयरा वगयरा देख सकते हैं अब हम इसे देखते हैं की charge कैसे करते हैं इसके लिए मुझे इसे निकाला पड़ेगा दीरे से मैं अपने ममी की help रोंगा इसे जोड से पूल करके नीचे से उपर प्रेस करना है So friends मैंने इसे निकाल लिया है अब हम इसका charger लेते हैं और दीरे से डालते हैं हमें इसे charge करने के लिए एक adapter की जरूरत पड़ती हैं और ये adapter इसके अंदर नहीं आता है हमें इसको adapter के अंदर fix कर लेते हैं और एक बात बता दू फ्रेंड ये band silicon fiber से बना है और ये free size band है मतलब ये है जितने भी size ये adjustable है इसका मतलब है जितने भी size का आपका hand होगा ये उतने size से adjust कर लेगा तो चलिए इसे charge करते हैं जैसे ही मैं charger on करता हूँ ये vibrate होगा देखा दोस्तों ये long vibrate हुआ तो अब ये चार्ज हो रहा है तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक शेर एंड सब्सक्राइब कीजे थैंक यू बाई और कॉमेंट शेक्शन में कॉमेंट करना ना बूलें दो आपको में कके बूलें